हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor Anil Arora, department of botany, Dungar college Bikaner से। आज इस वीडियो में हम DEPLETION OF NATURAL RESOURCES की बात करेंगे, अर्थात हम जो हमारे प्राकृतिक स्रोत हैं उनका ह्रास कैसे होता है और उनसे क्या प्रभाव पड़ता है उसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। What is the DEPLETION OF NATURAL RESOURCES? जो हमारे प्राकृतिक स्रोत हैं उनका ह्रास क्या है? The DEPLETION OF NATURAL RESOURCES occurs when resources are consumed at a faster rate than that of replacement. तो स्पष्ट है कि जो हमारे प्राकृतिक स्रोत हैं उनका ह्रास क्यों हो रहा है, वो इसलिए हो रहा है क्योंकि हम उनका उपयोग बहुत ही तीव्रता से कर रहे हैं, उनका उपयोग तेज गति से हो रहा है, जबकि उनके पुनः बनने की जो प्रक्रिया है वो अत्यंत धीमी है। तो कहने का मतलब ये है कि हम नेचुरल रिसोर्सेज का तेज़ी से उपयोग करते हैं, उतनी स्पीड से वो वापस पृथ्वी में बनते नहीं हैं, तो धीरे-धीरे उनका ह्रास होता जा रहा है। Natural resources are those resources that are in existence without human actions and they can either be renewable और नॉन रिन्यूएबल। नेचुरल रिसोर्सेज क्या है, प्राकृतिक स्रोत क्या होते हैं? ऐसे स्रोत जो प्रकृति में स्वयं बनते हैं बिना किसी मनुष्य की सहायता के, मानव की क्रियाओं के बिना जो प्रकृति में स्वयं बनते हैं उन्हें हम प्राकृतिक स्रोत कहते हैं। ये नवीनीकृत या अनवीनीकृत, रिन्यूएबल या नॉन रिन्यूएबल प्रकार के हो सकते हैं। And when it, uh, gets down to the discussion of natural resources depletion, it a terminology used in reference to water uses, farming, fossil fuel consumption, fishing and mining. अगर हम बात करें कि नेचुरल रिसोर्सेज का ह्रास कैसे होता है, हम क्या चीज़ का तेज़ी से उपभोग करते हैं, तो हम उसमें कह सकते हैं कि कृषि का उपयोग करना, फॉसिल फ्यूल्स का अधिक उपयोग करना, हमारे जो जीवाश्मी जो ईंधन है उनका अधिक उपयोग करना, फिशिंग मछली का तीव्रता से पकड़ना, माइनिंग पृथ्वी में से खनिज पदार्थों को ज़रूरत से ज़्यादा निकालना। जब हम इन सब क्रियाओं को, कृषि अत्यधिक कम करते हैं, जब हम फिशिंग मछलियों को ज़रूरत से ज़्यादा पकड़ते हैं, जब हम खनिज जो पदार्थ हैं उनका दोहन तेज़ी से करते हैं, तो जो डिप्लीशन है, जो ह्रास है प्राकृतिक स्रोतों का, वो प्रारंभ हो जाता है। And above all, natural resources depletion is defined on the premise that the value of resource is measured in terms of its availability in nature. जब हम प्राकृतिक स्रोतों के ह्रास की बात करते हैं तो हम ये देखते हैं कि जो प्राकृतिक स्रोत पृथ्वी पर जिस मात्रा में उपलब्ध है उसके हिसाब से उसका मूल्य या उसकी वैल्यू जो है वो तय होती है, उसका निर्धारण किया जाता है।
A resource that is rare on earth due to depletion has a great value than a natural resources which is in abundance. जैसे हम स्पष्ट कर सकते हैं कि तेजी से दोहन के कारण अगर किसी प्राकृतिक स्रोत का ह्रास हो गया है तो उसका मूल्य अधिक हो जाएगा, उस वो अधिक वैल्यू का हो जाएगा, जबकि दूसरे जो आम उपलब्ध हैं, बहुतायत से उपलब्ध हैं, उनकी वैल्यू इसकी अपेक्षा जो है वो कम होती है। तो प्राय जो चीज़ रेयर होती है उसका मूल्य अधिक होता है। Due to the increased global population, the levels of natural resources degradation is also increasing. बढ़ती हुई जनसंख्या के साथ क्या हो रहा है, जो हमारे प्राकृतिक स्रोत है उनका निम्नीकरण हो रहा है, उनकी क्वालिटी में भी ह्रास हो रहा है। Consequently, the world's eco footprint is estimated to be one and a half times the ability of the earth to sustainably provide each individual with enough resources that meet their consumption level. अगर हम प्राकृतिक स्रोतों का अगर हम ढंग से उपयोग करें, सस्टेनेबल तरीके से हम अगर उसका उपयोग करते हैं तो पृथ्वी हमें इतना देती है कि हमारी जितनी ज़रूरत है उससे डेढ़ गुना ये पृथ्वी पर उपलब्ध हैं। हमारी ज़रूरत से वन एंड हाफ टाइम्स अधिक नेचुरल रिसोर्सेज उपलब्ध हैं यदि हम इनका जागरूक होकर के उपयोग करें, यदि हम सस्टेनेबल तरीके से हम इसका उपयोग करें। Here in is a detailed explanation of the causes, effects and solution of natural resources depletion. अब हम प्राकृतिक स्रोतों के ह्रास के कारण, उनके प्रभाव और उनके सॉल्यूशंस की, उनको हम किस प्रकार से रोक सकते हैं उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम कॉजेज़ ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज की जो ह्रास हो रहा है उसके क्या कारण हो सकते हैं उनके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले है ओवर पॉपुलेशन, जनसंख्या का अत्यधिक बढ़ना। The total global population is more than seven billion people. हमारी जो वर्ल्ड की पॉपुलेशन है वो लगभग सेवन बिलियन के करीब है। Still there is a consistent increase in the overall earth population and this has been a critical factor in accelerating the DEPLETION OF NATURAL RESOURCES. Seven billion होने के बावजूद भी हमारी जनसंख्या जो है वो तेज़ी से बढ़ रही है और यही कारण है कि हमारे जो प्राकृतिक स्रोत है उनका तेज़ी से ह्रास होता जा रहा है। हम और अत्यधिक उनका डिप्लीशन करना शुरू कर देते हैं। An increase in the population expands the need for resources and condition necessary to sustain it. बढ़ती हुई जनसंख्या को संभालने के लिए, उसकी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए हमें अधिक प्राकृतिक स्रोतों की आवश्यकता होती है। In addition, it contributes to increase ecological contamination. Research further indicates that developing countries are using more and more resources to industrialize and support their ever increasing population. इसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वो प्राकृतिक स्रोतों का बढ़ती हुई पॉपुलेशन की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए तेज़ी से अधिक मात्रा में यूज़ करते हैं। और साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि बढ़ती हुई जनसंख्या जो है वो इकोलॉजिकल कंटेमिनेशन भी करती है। वो जो आ, आ, हमारे जो दूषितकरण जिसे हम कहते हैं कि ह्रास होने के साथ साथ जो हमारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनका दूषितकरण भी होता है। Hence the DEPLETION OF NATURAL RESOURCES will continue as long as the world population increases. तो स्पष्ट है कि प्राकृतिक स्रोतों का ह्रास भी तेजी से तब तक बढ़ता चला जाएगा जब तक हमारी जनसंख्या बढ़ती रहेगी। दूसरा अगर हम कारण देखें तो पुअर फार्मिंग प्रैक्टिसेस, हमारी जो कृषि की जो क्रिया है, हम किस प्रकार से कृषि को, एग्रीकल्चर को लेते हैं, उसकी जो प्रैक्टिस है, उसकी जो विधियाँ हैं वो पुअर हैं, वो उच्च क्वालिटी की नहीं है। Humans are causing a lot of stress to land resources due to the over reliance on food production for daily nutritional requirements. जो मनुष्य है वो हमारे जो स्थलीय स्रोत हैं उन पर पूरी तरह से निर्भर है। किसके लिए? फूड प्रोडक्शन के लिए, भोजन के उत्पादन के लिए, अपनी डेली, अपनी रोज़मर्रा की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए वो पूर्णतया हमारे स्थलीय स्रोतों पर निर्भर होता है। Poor irrigation practices for example is a key contribution, uh, contributing factor to salinization and alkalinization of the soil that sustains plant growth. होता क्या है कि जब हम, uh, इरिगेशन जो होता है उसको अगर हम ढंग से नहीं करते हैं, जल कम उपलब्ध है और हम इरिगेशन करते जाते हैं या ग्राउंड वाटर का हम अधिक मात्रा में उपयोग करते हैं, तो ऐसी परिस्थिति में क्या होता है कि जो हमारी सॉइल है, जो हमारी लैंड है, उसका सेलिनाइजेशन या उसका, अ, जो एसिडिफिकेशन है, एल्कलाइजेशन, अ, जिसको हम कहते हैं, वो प्रारंभ हो जाता है। अर्थात लवण जो हैं वो अधिक मात्रा में इकट्ठे हो जाते हैं, जबकि ग्राउंड वाटर का लेवल जो है वो अत्यधिक कम हो जाता है। तो यह जो लैंड होती है, यह जो भूमि होती है, वो पादपों की ग्रोथ के लिए उपयुक्त नहीं होती। वहाँ पर किसी भी प्रकार की वनस्पति को उगाया नहीं जा सकता। Poor soil management practices and the uses of heavy machinery and farming equipment also destroy the soil structure, making it unsuitable for plant growth. जब हम कृषि में हैवी मशीनरी का यूज़ करते हैं, ट्रैक्टरों का यूज़ करते हैं, का फसल काटने के लिए मशीनों का उपयोग करते हैं, तो हम सॉइल की तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते, सॉइल की हम, अ, मैनेजमेंट की तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते। इन, अ, जो ये मशीनरी है, इसके, इन मशीनों के उपयोग से क्या होता है कि सॉइल की स्ट्रक्चर डिस्टर्ब हो जाती है, सॉइल की संरचना भंग हो जाती है और फिर ये, अ, प्लांट्स की ग्रोथ के लिए उपयुक्त नहीं रहती, अनुपजाऊ हो जाती है। Some farming practice, uh, practices such as excessive use of pesticide, fungicide and herbicide equally kill important soil microorganism and that are essential in Nutrients in the soil. हम खेतों में जब अत्यधिक पेस्टिसाइड्स का उपयोग करेंगे, हम फंजीसाइड्स का अधिक उपयोग करेंगे, हम हर्बिसाइड्स का अधिक उपयोग करेंगे, तो उससे क्या होगा कि जब हम इन वीड्स इत्यादि को, हर्ब्स इत्यादि को जब हम मारने के लिए रसायनों का छिड़काव करते हैं तो उनके जहरीले प्रभाव से मृदा में उपस्थित सूक्ष्म जीव माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी मर जाते हैं। तो जिससे जो मृदा के अंदर जो पोषक तत्व हैं उनके नवीनीकरण की जो क्रिया होती है वो धीमी हो जाती है या बिल्कुल समाप्त हो जाती है, जिससे सॉइल जो है, मृदा जो है वो अनुपजाऊ बन जाती है। लॉगिंग, लॉगिंग का अर्थ है यहाँ पर जंगलों को काटना, लकड़ी को काटना, पेड़ों को काटना को हम लॉगिंग लेते हैं। The World Bank reported that the net loss of global forest between 1990 and 2016 was 1.3 million square kilometres. World Bank ने अपने एक सर्वे में यह पता लगाया है कि 1990 से लेकर के 2016 के बीच मनुष्य ने 1.3 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर्स जंगल जो हैं वैश्विक स्तर पर नष्ट कर दिए हैं या उनको काट लिया है। On the same note, tropical deforestation is estimated to occur at a rate of 1% annually. इसी प्रकार इस सर्वे में ये भी पता चला है कि जो हमारे ट्रॉपिकल डिफॉरेस्टेशन होता है, जो उष्णकटिबंधीय वनों का जो विनाश हो रहा है वो प्रतिवर्ष एक प्रतिशत से भी ज़्यादा है, और स्पेशली अमेरिका के अंदर, अमेरिका के जो लैटिन क्षेत्र हैं उनमें people are clearing forest primarily for agriculture reasons and due to increase in population pressure. मनुष्य एग्रीकल्चर के लिए, खेती के लिए और बढ़ती हुई जनसंख्या की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए तेज़ी से जंगलों को नष्ट कर रहा है। Humans are also cutting down trees to make space for residential complexes and multiplexes. मनुष्य अर्बनाइजेशन की क्रिया में, अर्थात अपने रहने के लिए बढ़िया आवास बनाने की क्रिया के अंदर भी जंगलों को तेज़ी से काट रहा है। Through deforestation the planet not only loses trees but also thousands of animals and great plant biodiversity due to destruction of their natural habitats. जब मनुष्य जंगलों को नष्ट कर देता है तो प्राकृतिक आवास जो हैं वो भी क्या हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं, जिससे उनमें रहने वाले जो जानवर हैं, जो प्लांट्स हैं, अर्थात हमारी जो बायोडाइवर्सिटी है वो भी तेज़ी से भंग हो जाती है, वो भी उनकी जातियाँ भी तेज़ी से नष्ट होने लग जाती हैं और इवन कई जानवरों की और पादपों की जो जातियाँ हैं वो एक्सटिंक्ट हो जाती हैं, वो इस पृथ्वी से गायब ही हो जाती हैं, क्योंकि उनके रहने के लिए कोई भी आवास नहीं बचता।
Human uh, moreover increased logging activities lead to soil erosion uh, that degrades natural soil minerals. इसके साथ साथ जब हम जंगलों को काटते हैं तो हमारी जो भूमि है वो नग्न हो जाती है। जो मृदा को बांधे रखने के लिए जो प्लांट आवश्यक थे वो उपलब्ध नहीं होते, तो सॉइल इरोजन, मृदा का अपरदन प्रारंभ हो जाता है, जिससे मृदा की ऊपरी परत जो है वो वो नष्ट हो जाती है और मृदा जो है वो अनुपजाऊ बन जाती है। चौथा कारण क्या है? Over consumption of natural resources. हमारे जो प्राकृतिक स्रोत है उनका अत्यधिक उपभोग करना। The 1760 industrial revolution saw large scale mineral and oil explore, uh, exploration and the practice has been gradually growing, leading to more and more natural oil and mineral depletion. 1760 में जब इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन हुआ था, जब हमने आ, हमारी इंडस्ट्रीज़ को तेज़ी से बनाना और बढ़ाना शुरू किया था, उस समय पर बड़े स्तर पर खनिज पदार्थों और ऑयल का दोहन किया गया था, जिसके कारण से इन बढ़ते इंडस्ट्रियलाइजेशन के साथ साथ इनका दोहन भी तेज़ी से बढ़ने लगा था। And together with the advancement in technology, development and research in contemporary era, exploitation of minerals has become easier and humans are digging deeper to access the different ore. हम यह भी देखते हैं कि जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ती है, जैसे जैसे हम नई नई तकनीकों का उपयोग करते हैं, उन तकनीकों की सहायता से हम अधिक मात्रा में प्राकृतिक स्रोतों का ह्रास कर देते हैं। जैसे मिनरल्स को मशीनों की सहायता से अत्यधिक गहराई से उनका दोहन किया जाता है और वर्ष दर वर्ष जो नई और हैं, जो खनिज पदार्थों की नई परतें हैं, वो भी धीरे धीरे ह्रासित होने लगती हैं। The increase exploitation of different minerals has led to some them entering into the production decline. हम जब खनिज पदार्थों का तेज़ी से दोहन कर देते हैं तो धीरे धीरे उनके उत्पादन की दर अत्यधिक कम हो जाती है। For example, mineral such as gasoline, copper and zinc productions are estimated to decline in the next twenty years. उदाहरण के लिए हम ये देखते हैं कि खनिज पदार्थ जैसे गैसोलीन है, कॉपर है और जिंक है, इनका उत्पादन अगले 20 सालों में अत्यधिक कम हो जाएगा या बिल्कुल समाप्त हो जाएगा। Plus oil mining continues to rise due to the upsurge in the number of engines that use petroleum, thereby magnifying its depletion. जैसे जैसे हम इंडस्ट्री के क्षेत्र में, जैसे जैसे हम वाहनों के अंदर हम अत्यधिक ऑयल का उपयोग करते हैं, जैसे जैसे इनकी संख्या बढ़ रही है, वैसे वैसे हम तेज़ी से ऑयल का भी डिप्लेशन करते जा रहे हैं। ऑयल का एक्सप्लोरेशन भी तेज़ी से होता है, जिससे इसकी मात्रा में भी तेज़ी से कमी आती जा रही है। The peak oil theory supports this fact by putting forward that it will come a time when the globe will experience uncertainties on alternative means of fuels owing to the over harvesting of petroleum. इसके संबंध में एक पीक ऑयल थ्योरी दी गई है जो हमें यह स्पष्ट करती है कि यदि हम इसी प्रकार से ऑयल को हरासित करते रहे, हम अगर तेल का इसी प्रकार से दोहन करते रहे तो वैश्विक स्तर पर, ग्लोबल लेवल पर आ, कुछ ऐसी स्थितियाँ आ जाएंगी कि ये तेज़ी से पेट्रोलियम पदार्थ जो हैं वो तेज़ी से नष्ट हो जाएंगे और हमें जो अल्टरनेटिव रिसोर्सेज हैं उनकी तरफ अपना रुख करना पड़ेगा, उनका हमें उपयोग करना पड़ेगा। नेक्स्ट जो कारण है वो है pollution. An increase in pollution and modern anthropogenic activities is a major contributor to the disposal of pollutants into the natural environment and such as the value of natural environment is gradually exposed to degradation. जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ रही है वैसे वैसे प्रदूषण भी बढ़ता जा रहा है। मनुष्य की जो आधुनिक गतिविधियां हैं वो मुख्य कारण है कि हम जो हमारे जो पॉल्यूटेंट हैं, जो पॉल्यूशन के जो उत्पाद हैं, उनको तेज़ी से हम प्राकृतिक वातावरण में, हमारे नेचुरल एटमॉस्फेयर में, नेचुरल एनवायरनमेंट में छोड़ते जा रहे हैं, जिससे उसका दूषितकरण हो रहा है और प्राकृतिक स्रोतों का तेज़ी से निम्नीकरण भी हो रहा है। उनमें कंटेमिनेशन भी बढ़ रहा है और साथ-साथ उनकी क्वालिटी भी क्या होती जा रही है, डिग्रेड होती जा रही है, निम्नीकृत होती जा रही है। The soil, air, lakes and sea are being contaminated with sewage, radioactive material and toxic chemicals among other pollutants. इसी प्रकार से हम देखते हैं कि मृदा है, हमारी वायु है, हमारी झीलें हैं, हमारे समुद्र हैं, जब हम इनमें पॉल्यूटेंट्स जैसे कि सीवरेज का गंदा पानी है, जैसे कि रेडियो एक्टिव पदार्थ हैं, जैसे कि टॉक्सिक केमिकल्स हैं, जब हम इनमें छोड़ते हैं तो इनकी क्वालिटी गिर जाती है और यह उपयोग के लायक नहीं रहते। Uncontrolled release of carbon monoxide, nitrous oxide, sulfur oxide and carbon dioxide, for example, have resulted in the degradation of the ozone layer and global warming. Environment changes with their resultant depletive impacts on different natural habitat. हम अब देखते हैं कि चूंकि पॉल्यूशन जो है वो अनकंट्रोल्ड हो गया है, अनियंत्रित हो गया है। जब हम अनियंत्रित तरीके से पोल्यूशन को बढ़ावा देते हैं तो वातावरण में कार्बन मोनोऑक्साइड है, नाइट्रस ऑक्साइड हैं, सल्फर ऑक्साइड हैं और कार्बन डाइऑक्साइड है, इनकी मात्रा तेज़ी से बढ़ती है। अर्थात ग्लोबल वार्मिंग गैसेस जो होती हैं, जो हमारे पृथ्वी को गर्म करने में योगदान करती हैं, उनकी मात्रा तेज़ी से बढ़ती जा रही है, जिससे ओजोन का तेज़ी से DEPLETION हो रहा है, ओजोन की परत तेज़ी से थिन होती जा रही है, पतली होती जा रही है, ग्लोबल वार्मिंग तेज़ी से बढ़ रही है और इसका प्रभाव हमारे नेचुरल हैबिटेट्स पर देखा जा सकता है। इसका जो प्रभाव है उसे हम हमारे प्राकृतिक आवासों पर देख देख सकते हैं। इनके कारण से उनका तेज़ी से ह्रास होता जा रहा है, वो नष्ट होते जा रहे हैं। Millions of different animals and plant species have thus lost their natural habitats and are on the verge of extinction. Global warming के कारण से हमारे जो प्राकृतिक आवास हैं वो तेज़ी से नष्ट हो जा होते जा रहे हैं और मिलियंस और पादप और जो जंतुओं की जो जातियां हैं वो एक्सटिंक्शन यानी लुप्त प्राय होने के कगार पर पहुंच गई हैं। छठा कारण industrial and technology development. The present day world is increasingly become industrialized as more and more countries make major technological breakthroughs. हम ये देख रहे हैं कि वैश्विक स्तर पर तेज़ी से तकनीकों का विकास हो रहा है और हमारा जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है, हमारी जो फैक्ट्रियाँ इत्यादि हैं, उनकी संख्या भी तेज़ी से बढ़ती जा रही हैं। But as technology advancement continue there is similar to considerable growth in industries that release toxin and chemical by products which are eventually deposit in lakes, soils and lands. हम क्या करते हैं कि ऐसी टेक्निक का विकास करते जा रहे हैं जिससे हमें अधिक से अधिक फ़ायदा हो, हमें अधिक से अधिक इंडस्ट्री के थ्रू उत्पादन मिले, लेकिन ऐसी तकनीकों का उपयोग करने से हम अधिक मात्रा में पॉल्यूटेंट्स को उत्सर्जित करते हैं जो हमारी मृदा, झीलों, समुद्रों इत्यादि को तेज़ी से दूषित करते जा रहे हैं। As a result they the by product and toxic materials alter natural habit such as aquatic systems and wild life. इसके प्रभाव से हमारा वन्य जीवन और हमारे जो जलीय स्रोत हैं, जलीय आवास हैं, वो भी तेज़ी से नष्ट होते जा रहे हैं। Examples of impacts include acidic lakes, dead zones and dead wildlife as well as the aquatic life. उदाहरण के तौर पर अगर हम देखें तो हमारी जो झीलें हैं उनका एसिडिफिकेशन हो रहा है, उनका अम्लीकरण हो रहा है। डेड जोन्स अर्थात जहाँ पर कुछ भी नहीं पाया जाता ऐसे क्षेत्रों में वृद्धि हो रही है। वन्य जो जीव हैं वो तेज़ी से लुप्त होते जा रहे हैं और हमारी जो एक्वेटिक लाइफ है, हमारा जो जलीय जीवन है वो भी तेज़ी से नष्ट ह्रासित होता जा रहा है। Industrial and technological advancement have also driven the demand for virgin materials for research, development and production. जैसे जैसे हम नई तकनीकों का निर्माण करते हैं वैसे वैसे हमें अपने प्रयोगों के लिए, अपनी रिसर्च के लिए हमें रॉ मटेरियल की अधिक आवश्यकता होती है, जिसे हम सीधे प्राकृतिक स्रोतों से तेज़ी से दोहन करके प्राप्त करते हैं। नई तकनीकों के विकास के कारण भी हमारे जो प्राकृतिक स्रोत हैं उनका तेज़ी से ह्रास हो रहा है। More resources are hence being used to satisfy the industrial demands, increasing the rate of natural resources depletion. जो जितने ज़्यादा हम uh, अपनी इंडस्ट्रियल डिमांड को पूरा करने के लिए हम नेचुरल रिसोर्सेज का ह्रास करते हैं, उतनी ही तेज़ी से इनकी जो मात्रा है वो कम होती जा रही है। Effect of depletion of natural resources. अब हम करते हैं कि अगर नेचुरल रिसोर्सेज का डिप्लीशन होता है, अगर प्राकृतिक स्रोतों का अगर ह्रास होता है तो उसका क्या प्रभाव पड़ता है। नंबर एक, वाटर शॉर्टेज। तो सबसे पहले अगर हम तेज़ी से अगर हम इनका प्राकृतिक स्रोतों का अगर ह्रास करते हैं, उदाहरण के लिए अगर हम डिफोरेस्टेशन, जंगलों को तेज़ी से काटते हैं तो वर्षा कम हो जाएगी, जिससे पृथ्वी पर वाटर शॉर्टेज हो जाएगा, जल की उपलब्धता कम हो जाएगी। नंबर टू, ऑयल डिप्लीशन। अगर हम तेज़ी से पेट्रोलियम पदार्थों का दोहन करते रहे तो धीरे धीरे जो अनवीनीकृत जो ऑयल हमारे जो पदार्थ हैं, हमारे जो पेट्रोलियम पदार्थ हैं जो नवीनीकृत नहीं होते, वो तेज़ी से नष्ट हो जाएंगे या बिल्कुल समाप्त हो जाएंगे। तीसरा प्रभाव, लॉस ऑफ फॉरेस्ट कवर। हम अपने जो वन हैं, जो हमारे फॉरेस्ट हैं, उनको तेज़ी से खो देंगे, पृथ्वी पर फॉरेस्ट कवर बिल्कुल समाप्त हो जाएगा। मिनरल डिप्लीशन, इसी तरह से हम अगर खनिज पदार्थों का तेज़ी से दोहन करते रहे तो धीरे धीरे इनके उत्पादन की दर या तो समाप्त हो जाएगी या बहुत कम हो जाएगी और भविष्य में यह हमें उपलब्ध ही नहीं होंगे। Extinction of species, natural resources का ह्रास होने से जो प्राकृतिक आवास है वो भी तेज़ी से नष्ट होते जा रहे हैं, जिसके कारण से जो पादप और जंतु जातियां हैं वो तेज़ी से नष्ट होती जा रही हैं, वो लुप्त प्राय होती जा रही हैं या पृथ्वी से लुप्त हो रही हैं। Solution of depletion of natural resources. अब हम सोल्यूशन की बात करते हैं कि हम इसको कैसे ठीक कर सकते हैं या प्राकृतिक स्रोतों के जो डिप्लीशन है, ह्रास है, उसको हम कैसे रोक सकते हैं। Controlling of deforestation. Programs aim to checking against the deforestation such as R E D D, reducing emission from deforestation, forest degradation, created by the World Bank, the New York Declaration on Forest and the United Nations are initiative that could help reduce the depletion of natural resources. सबसे पहले तो हमें अपने जंगलों को काटने को नियंत्रित करना होगा। इसके लिए वर्ल्ड बैंक है, जैसे यूनाइटेड नेशन है जिस प्रकार से, या दूसरे जो ऐसे वैश्विक स्तर पर जो संघ बने हुए हैं, जो ग्रुप बने हुए हैं, वो समय-समय पर जंगलों को काटने से रोकने के लिए विभिन्न प्रकार के प्रोग्राम इंट्रोड्यूस करते रहते हैं, जैसे R E D D, reducing emission from deforestation and forest degradation. इस प्रोग्राम का एम ये है कि हम जंगलों को कटने से रोकें और उन जंगलों से जो उनकी क्वालिटी कम हो रही है, जो उनका न्यूनीकरण हो रहा है, उसको भी रोका जा सके। इसी तरह इसी तरह से जो न्यूयॉर्क न्यूयॉर्क में एक वैश्विक स्तर पर सभी देशों की एक कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें यह डिक्लेरेशन किया गया था, यह निर्णय लिया गया था कि फॉरेस्ट को हम अधिक मात्रा में उनका ह्रास नहीं करेंगे। इसी तरह से यूनाइटेड नेशन भी समय समय पर अनेक ऐसे प्रोग्राम इनिशिएट करता रहता है जिसकी सहायता से नेचुरल रिसोर्सेज के ह्रास को रोका जा सकता है या जागरूकता लोगों में फैलाई जा सकती है। The initiative may also act as incentives for the encouraging the general public to conserve forest. इस समय पर हम ये भी देखते हैं कि जो इनके प्रोग्राम हैं उनका दूसरा प्रभाव क्या होता है कि लोगों में जागरूकता पैदा होती है। वो स्वयं ही जंगलों को काटने से आ, उनको काटना कम कर देते हैं या बिल्कुल रोक देते हैं। वो वहाँ उपस्थित पादप और जंतु जातियों को बचाना शुरू कर देते हैं। Sustainability program that aim to educate people about the importance of conserving natural resources should also be enacted as a way of focusing on the long term risk associated with the environmental degradation. Sustainable program ऐसे प्रोग्राम होते हैं जो लोगों को जागरूक करते हैं कि वो हमारे जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनको नष्ट करने की बजाय उनको कंजर्व करें, उनको बचा करके रखें। तो अगर ये सब क्रियाएँ एक साथ चलें और लोग जागरूक हो जाएँ तो हमारे जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, हमारा जो पर्यावरण है, उसके न्यूनीकरण को रोका जा सकता है। Reducing oil, mineral and material consumption. अगर हम हमारे जो ऑयल है और हमारा जो मिनरल्स हैं, हमारे खनिज पदार्थ हैं, तेल पेट्रोलियम है, ऐसे जो पदार्थ हैं उनके अगर हम कंजप्शन, उनके उपभोग को अगर हम नियंत्रित कर लेते हैं तो भी नेचुरल रिसोर्सेज के ह्रास को रोका जा सकता है। Manufacturers can for instance be trained to lean manufacturing while consumers sensitized on the how to adopt reuse, reducing wastage and recycling the techniques. हम देखते हैं कि जो हमारे नेचुरल रिसोर्स हैं उनका ह्रास दो स्तर पर अधिक होता है। एक तो उत्पादक मैन्युफैक्चर जो करते हैं वो करते हैं और दूसरा कंज्यूमर जो उपभोग करते हैं वो इसका ह्रास करते हैं। तो यदि जो उत्पादक हैं वो सस्टेनेबल रूप से प्राकृतिक के जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनको अगर ढंग से उपयोग करना शुरू कर देते हैं और कंज्यूमर्स जो हैं वो इसका जो उपभोग है उसको नियंत्रित तरीके से करते हैं, ज़रूरत के हिसाब से उसका उपयोग करते हैं, अधिक मात्रा में उसका दोहन नहीं करते, तो भी नेचुरल जो रिसोर्सेज हैं उनके प्राकृतिक ह्रास को रोका जा सकता है। More exploration and use of renewable resources sources of energy. Renewable such as solar and wind power can be explored more and utilized to reduce the dependency on fossil fuel, which is a major cause of environment pollution, climate change, global warming and destruction of the natural habitat. अगर हम नवीनीकृत संसाधनों का अगर हम अधिक उपयोग करना शुरू कर दें, जैसे सोलर एनर्जी है, सूर्य का ऊर्जा जो है, अगर हम सोलर प्लांट की सहायता से उनका उपयोग कर दें, विंड एनर्जी का अगर हम उपयोग करना शुरू कर दें, तो जो हमारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं, प्राकृतिक रूप से जो हम दोहन करते हैं जंगलों इत्यादि का, वो धीरे धीरे कम हो जाएगा।
और इनकी मात्रा धीरे धीरे बढ़ने लगेगी। और और इनके जो नवीनीकृत जो स्रोत हैं, इनका संसाधनों का अगर हम अधिक उपयोग करते हैं तो ग्लोबल वार्मिंग में कमी आएगी, क्लाइमेट चेंज जो है वो कम होगा, हमारे प्राकृतिक आवासों का ह्रास भी कम हो जाएगा। Protecting wetlands and coastal ecosystem, हमारे जो वेटलैंड्स हैं, हमारे जो कोस्टल इकोसिस्टम है, समुद्री किनारों पर जो हमारे पारितंत्र हैं, यदि हम उनको अगर हम प्रोटेक्ट करना शुरू कर देते हैं तो हमारे जो प्राकृतिक स्रोत हैं उनमें उनकी मात्रा जो है वो धीरे धीरे बढ़नी शुरू हो जाती है। तो ये इस प्रकार के वेटलैंड और जो कोस्टल इकोसिस्टम्स होते हैं, ये अगर हम इनको कंजर्व करते हैं, यदि हम इनको बचा बचाते हैं तो इनके आसपास उपस्थित बायोडाइवर्सिटी वो भी बढ़ती है। पादप जो हैं या जंतु जो हैं उनका जो ह्रास है, उन वो जो तेज़ी से नष्ट होते जा रहे थे वो भी रुक जाते हैं। परिणाम स्वरूप नेचुरल रिसोर्सेज का ह्रास भी कम हो जाता है। सेंसिटाइजेशन एंड अवेयरनेस क्रिएशन, हम इस क्रिया के अंदर हम ये कर सकते हैं कि हम लोगों को जागरूक बना सकते हैं कि यदि हम नेचुरल रिसोर्सेज को अधिक उपयोग करेंगे तो धीरे धीरे ये पृथ्वी से समाप्त हो जाएंगे और हमारे आने वाली जनरेशन के उपयोग के लिए कुछ भी नहीं बचेगा। The main purpose of creating awareness would be encourage people to preserve and resource the natural environment by getting involved in the conservation efforts. लोगों को अधिक से अधिक प्राकृतिक स्रोतों को बचाने के प्रयास के अंदर शामिल करना चाहिए। Thank you so much.